शनिवार को दिन दहाड़े लकड़गंज के चिंतेश्वर मंदिर के पास कुरियर कंपनी के कर्मचारी का पीछा कर तीन आरोपी चाकू की नोक पर 21 लाख रुपए लूट कर भाग गए। इस मामले में अब तक पाँच आरोपी गिरफ्तार होने की जानकारी पुलिस निरीक्षक अमिता जयपुरकर ने अधिक जानकारी साझा की। इस दौरान उन्होंने बताया कि अब तक लगभग 16 लाख रुपए आरोपियों से जब्त किए गए हैं।
शनिवार यानी 25 तारीख को गुजरात के व्यवसायी कमलेश शाह का भूतड़ा चैम्बर में कुरियर कंपनी का ऑफिस है। कंपनी के प्रबंधक रोहित पटेल के पास दोपहर साढ़े तीन बजे रमन भाई पटेल और पीयूष पटेल रकम लेने आए थे। दोनों ने मैनेजर रोहित से 21 लाख रुपए की रकम ली और डिग्गी में रकम रखकर दोनों दोपहिया से छापरू नगर चौक की ओर गए। पर चिंतेश्वर मंदिर के पास दोपहिया पर आए तीन आरोपियों ने रमन भाई और पीयूष को रोका और चाकू दिखाकर दोनों को जान से मारने की धमकी दी। फिर आरोपी डिक्की से रकम लेकर भाग गए। यह वारदात क्षेत्र के सीसीटीवी कैमरे में दर्ज हुई, जिसके आधार पर पुलिस ने रविवार तक तीन आरोपियों को गिरफ्तार करने में कामयाबी हासिल की थी, जिसके पश्चात अब ये जानकारी सामने आई है कि इस मामले में अब तक पाँच आरोपी गिरफ्तार हुए हैं। इस संदर्भ में पुलिस निरीक्षक अमिता जयपुरकर ने अधिक जानकारी साझा की।
पंचवीस तारखेला एक रॉबरी झाली होती. तीन इसमांनी येऊन फिर्यादीची ॲक्टिवा गाडी आणि ॲक्टिवा गाडीत असलेली रक्कम ही पळवून नेली होती. तर त्या गुन्ह्यामध्ये सध्या पाच आरोपी अटक आहेत आणि एकूण सोळा लाख शेहेचाळीस हजार पाचशे एवढी रक्कम जप्त आहे, प्लस तीन जु दुचाकी जप्त आहेत. यात सध्या पाच आरोपी अटक आहे. आणखी तीन आरोपी संशयित आहेत, त्याचा आम्ही शोध घेत आहोत. त्याचं दोन तीन दिवसापूर्वी त्यांनी प्लॅनिंग केलं होतं आणि त्या कॉम्प्लेक्सचा जो चौकीदार आहे त्यांनी फोन करून ही माहिती दिली होती. सध्या त्या संबंधाने तपास सुरू आहे.
गिरफ्तार आरोपियों में वेंकटेश उर्फ गोलू कोहाड़, रूपलाल लिल्हारे, स्नेहल उर्फ अंधा बाबा उर्फ निहाल गंगाधर, सोम कुसरे, उमेश सोन कुसरे, कुणाल शाहू का समावेश है। गिरफ्तार आरोपियों में से अब तक 16 लाख रुपए का मुद्देमाल जब्त किया गया है। बता दें कि आरोपी स्नेहल उर्फ अंधा बाबा उर्फ निहाल गंगाधर सोम कुसरे को बड़े ही फिल्मी स्टाइल से पुलिस ने गिरफ्तार किया। पुलिस को जैसी ही सूचना मिली कि आरोपी मुंबई से nagpur आ रहा है, वैसे ही पुलिस ने योजना बनाई और सीताबर्डी रेलवे स्टेशन से आरोपी को गिरफ्तार किया गया। इस मामले में तीन और आरोपी होने की पुलिस ने आशंका जताई है। BCN NEWS के लिए कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ दिशा हटवार की news.